जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं। आज adca का डे सिक्स है दोस्तों। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं notepad का सेकंड क्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले notepad को स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। इसके लिए मैं विंडो आर को प्रेस करूंगा और यहाँ पे टाइप कर लूंगा notepad. ये हमारा notepad स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। अब एक एक करके सारे चीज़ों को जानते हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने पढ़ लिया था फाइल मेन्यू के बारे में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों Format Menu के बारे में। एडिट मेन्यू उसके बाद पढ़ेंगे। आज जो पढ़ेंगे ये है Format Menu. Format Menu में कौन कौन से ऑप्शन आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। सबसे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये वर्ड रैप्ट है, उसके जस्ट नीचे यहाँ पे दोस्तों फॉन्ट कम मिल जाता है। तो इन दोनों ऑप्शंस का भी यूज करना सीखेंगे और इसके अलावा हम लोग keyboard के भी कुछ कामों को सीखेंगे। आपने कॉपी और पेस्ट सीखा है तो इसे समझना काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। मान लीजिए दोस्तों कि आपके पास एक इंटरनेट का पेज है। इंटरनेट का पेज काफी ज्यादा बड़ा होता है दोस्तों इस notepad की तुलना में। तो अगर हम फॉर्मेट पे क्लिक करके वर्ड रैप से चेकआउट करते हैं तो एक इंटरनेट के पेज के जैसा ये बन जाता है। नहीं समझ में आ रहा होगा, अभी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट को टाइप कर लेता हूँ। ये मैंने टेक्स्ट को टाइप किया। टाइप करने के बाद दोस्तों इन सारे को कुछ इस तरीके से लेफ्ट क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, सेलेक्ट करने के बाद इसे कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के लिए आपको शॉर्टकट की पता है कंट्रोल सी, और अगर नहीं पता है दोस्तों तो इससे पहले वाले वीडियो को आप अच्छे से देखें, मैंने उसमें सारा कुछ कॉपी और पेस्ट अच्छे से क्लियर करवाया है। और दोस्तों अगर आप इसे राइट क्लिक करके कॉपी करना चाहते हैं वो भी हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक कीजिए, देन कॉपी पे क्लिक कीजिए, कॉपी हो गया। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप पेस्ट करते जाइए। अब अब देखेंगे पेस्ट जैसे मैं कर रहा हूं तो ये जस्ट लाइन बाय लाइन ये आता जा रहा है, यानी कि ये लाइन कंप्लीट होने के बाद दूसरे वाले लाइन में शिफ्ट हो रहा है। उसी तरीके से सारा का सारा टेक्स्ट हमारा लाइन शिफ्ट होता जा रहा है, यानी कि दोस्तों एक लाइन खत्म होने के बाद दूसरे लाइन में शिफ्ट हो जाना। लेकिन मैं चाहता हूं दोस्तों कि ये जो टेक्स्ट हमारा लिखा हुआ है ये पूरा का पूरा एक ही लाइन में आ जाए, मतलब इसके आगे लिखा होना चाहिए, इसके आगे राइट साइड में होना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा दोस्तों, फॉर्मेट में क्लिक करूंगा, देन वर्ड रैप से चेकआउट कर दूंगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों पूरा का पूरा टेक्स्ट एक ही लाइन में आ चुका है। तो मैं स्क्रॉल अगर राइट की ओर लेके जाता हूँ, यहाँ पे नीचे देखेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिए नीचे की ओर स्क्रॉल राइट की ओर अगर इस तरीके से लेके जाता हूँ तो आपको दिखाई देगा कि सारा का सारा टेक्स्ट एक ही लाइन में चला गया है। तो कुछ इस तरीके से आप वर्ड रैप का यूज कर सकते हैं। अगर फिर से मैं वर्ड रैप पे चेक करता हूं तो दोस्तों देखिए फिर से लाइन बाय लाइन ये आ चुका है और एक ही लाइन में चाहते हैं तो चेकआउट कीजिए यहाँ से। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से आप वर्ड रैप का यूज करेंगे। नेक्स्ट वाला जो है दोस्तों ये है फॉन्ट। तो सबसे पहले इन सारे टेक्स्ट को मैं हटा देता हूँ, मुझे कुछ ही टेक्स्ट की जरूरत पड़ेगी इसके लिए, तो मैं इन सारे टेक्स्ट को हटा लेता हूँ।
अब देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर मेरे पास मात्र एक ही टेक्स्ट है, ये है प्रभात कंप्यूटर एजुकेशन। आप सोच रहे हैं ये कहाँ से आ गया दोस्तों। दोस्तों ये मेरे ऑफलाइन इंस्टीट्यूट का नेम है। अगर आप फॉन्ट के स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं दोस्तों तो फॉर्मेट पे क्लिक कीजिए, देन फॉन्ट पे क्लिक कीजिए। फॉन्ट पे क्लिक करने से एक डायलॉग बॉक्स आएगा और इस डायलॉग बॉक्स से आप फॉन्ट के साइज को, स्टाइल को अलग अलग चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको फॉन्ट का स्टाइल अलग अलग मिल जाएगा, जो भी आपको ठीक लग रहा है बस उस पर क्लिक कीजिए दोस्तों। उसके बाद फॉन्ट का स्टाइल अगर चेंज करना है तो यहाँ से आप स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने इस पे क्लिक किया बोल्ड ऑब्लिक पे। उसके बाद साइज यहाँ पे थोड़ा सा समझना है दोस्तों। अगर आप सबसे छोटा साइज लेना चाहते हैं तो स्क्रॉल अप की ओर करेंगे और यहाँ पे मिल जाता है आपको 8। फॉन्ट का मिनिमम साइज 8 होता है और मैक्सिमम साइज होता है 72, ये आपको याद रखना है। मैक्सिमम साइज 72 होगा और मिनिमम साइज होगा 8। और डिफॉल्ट साइज क्या होता है दोस्तों, डिफॉल्ट साइज होता है 18। 18 पे ही ऑफिशियली वर्क होता है। ठीक है दोस्तों, सारा कुछ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों ओके पे क्लिक कर देना है, क्लिक कर देना है। अब देख सकते हैं दोस्तों ये फॉन्ट का स्टाइल चेंज हो चुका है, साइज भी चेंज हो चुका है। अलग अलग साइज लेना चाहे तो आप यहाँ से ले सकते हैं फॉन्ट में से। क्लियर है दोस्तों? चलिए ये चीज तो आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको पहले इसे मैं नॉर्मल कर लेता हूँ। इसमें मैं फॉन्ट पे क्लिक करूंगा। फॉन्ट पे क्लिक करने के बाद मैं इसे एरियल चूज करूंगा, एरियल। ठीक है दोस्तों, ए मैंने यहाँ से प्रेस किया, देन यहाँ से एरियल को चूज करूंगा। जूम करके दिखा देता हूँ। एरियल मैंने यहाँ से चूज किया और यहाँ पे मैं रेगुलर को चूज करूंगा। रेगुलर में कर्व नहीं होती है टेक्स्ट, नॉर्मल से रेगुलर लिखाते जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फॉन्ट साइज 18 नहीं, थोड़ा सा मैं इंक्रीज कर लेता हूँ, 26 रखता हूँ, देन ओके पे मैं क्लिक कर दूंगा। ये हमारा सेट हो चुका है दोस्तों। अब मैं बताता हूं कि आप स्मॉल में कैसा लिख सकते हैं, कैपिटल में कैसा लिख सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों कि आपको किसी भी स्टूडेंट का नेम या फिर किसी भी फ्रेंड्स का नेम लिखना है, गर्लफ्रेंड
शाबाश।
नहीं, फ्रेंड्स का नेम लिखना है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मोहन। तो आप अब सोच रहे होंगे यहाँ पे मोहन में एम कैपिटल लेटर कैसे हो चुका है। तो देखिए दोस्तों कैसे होता है। अगर आप नॉर्मली इस तरीके से टाइप करते जाते हैं, किसी भी लेटर को टाइप करेंगे तो वो सारा का सारा स्मॉल में ही टाइप होगा। लेकिन अगर आप शिफ्ट को प्रेस करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूं, जैसे आप इस शिफ्ट को प्रेस करेंगे और शिफ्ट को प्रेस करने के बाद किसी भी लेटर को प्रेस करेंगे तो वो कैपिटल में ही टाइप होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मैं शिफ्ट को प्रेस कर रहा हूं, देन किसी भी की को प्रेस करूंगा, देखिए सारा का सारा कैपिटल में टाइप हो रहा है। अगर शिफ्ट को छोड़ेंगे तो स्मॉल में टाइप होगा, शिफ्ट को प्रेस करके टाइप करेंगे तो कैपिटल में टाइप होगा। कोई दिक्कत है दोस्तों? तो कुछ इस तरीके से आप स्मॉल और कैपिटल में टाइप कर सकते हैं, लेकिन सिंगल कीज को। लेकिन अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि मैं उतना प्रेस नहीं करना चाहता हूं, बार बार कितना प्रेस करूंगा शिफ्ट को, सारा क्या सारा का सारा केस कैपिटल में ही होना चाहिए, तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको कैप्स लॉक को ऑन कर देना है। जैसे ही कैप्स लॉक को ऑन करेंगे, आपके कीबोर्ड के जस्ट अपर साइड में एक बल्ब ऑन हो जाएगी।
अब जैसे ही कैप्स लॉक को ऑन किए, बल्ब ऑन हो गया। उसके बाद आप किसी भी की को प्रेस कीजिए, आप किसी भी की को प्रेस कीजिए, सारा का सारा कैपिटल में टाइप होने वाला है। अब आपको शिफ्ट को प्रेस करने की जरूरत नहीं है। आप अगर शिफ्ट को प्रेस करके करेंगे तो सारा का सारा स्मॉल होने लगेगा, है ना दोस्तों, अपोजिट चलने लगता है। यानी कि अब आपको सिर्फ कैप्स लॉक ऑन करना है, देन किसी भी की को प्रेस करना है, कैपिटल में होगा, कैप्स लॉक को ऑफ कर देंगे, फिर से किसी भी लेटर को टाइप करेंगे तो ये स्मॉल में टाइप होगा। और किसी भी फर्स्ट लेटर को, जैसे कि मैं किसी भी नाम लिख लेता हूं, जैसे मैं किसी का नाम लिख लेता हूं, जैसे रमेश। अब रमेश लिखा तो फर्स्ट लेटर मैंने यहाँ पे कैपिटल किया, तो कैपिटल कैसे हुआ होगा दोस्तों, मैंने शिफ्ट को प्रेस करके आर लिखा होगा, उसके बाद शिफ्ट को छोड़ करके ए एम ई एस एच लिखा है। इस तरीके से आप स्मॉल और कैपिटल कर सकते हैं। थोड़ा सा कीबोर्ड के फंक्शन के बारे में जान लेते हैं कि किस तरीके से आप रोमन नंबर्स को लिख सकते हैं, किस तरीके से आप सिंबल्स को इंसर्ट कर सकते हैं। दोस्तों सिंबल इंसर्ट करने के लिए आपको बहुत सारे ऐसे सिंबल्स दिख रहे होंगे, जैसे मैं आपको कीबोर्ड में दिखाता हूं तो ये नंबर के साथ साथ आपको सिंबल्स भी दिखाई दे रहे हैं। तो इन सारे सिंबल्स को आप कैसे टाइप करेंगे, तो सिंबल्स को टाइप करने के लिए दोस्तों आपको शिफ्ट को पहले प्रेस करना है, देन किसी भी नंबर को प्रेस करेंगे तो सारा का सारा सिंबल्स टाइप होने लगेगा। जैसे दोस्तों अभी मैं टाइप कर रहा हूं, ये बिना शिफ्ट के साथ टाइप कर रहा हूं जिससे कि नंबर आ रहा है। अब मैं सिंबल्स लाना चाहता हूं तो शिफ्ट के साथ वन को प्रेस करूंगा तो एक्सक्लेमेशन आ जाएगा, शिफ्ट के साथ टू को प्रेस करूंगा तो एट द रेट आ जाएगा, शिफ्ट के साथ थ्री को प्रेस करूंगा तो हैश आ जाएगा, शिफ्ट के साथ फोर को प्रेस करूंगा तो डॉलर आ जाएगा, शिफ्ट के साथ फाइव को प्रेस करूंगा तो यहाँ पे परसेंटेज आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप नंबर्स और सिंबल्स को चला सकते हैं। अब आपको कुछ नीचे भी सिंबल्स दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि यहाँ पे कॉमा है, फिर लेस देन है, फुल स्टॉप है, ग्रेटर देन है, फॉरवर्ड स्लैश है, क्वेश्चन मार्क है। ये सारा का सारा आप ऐसे ही सिंबल्स अगर आपको लर्न नहीं है दोस्तों तो मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा टेलीग्राम पे, पीडीएफ से आप नोट्स को उतारते जाइएगा और इन सारे को भी याद कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों थोड़ा ध्यान देने वाली बात है कि आप इन दोनों को कैसे चलाएंगे। तो विदाउट अगर शिफ्ट के साथ चलाते हैं, बिना शिफ्ट के साथ चलाते हैं तो कॉमा चलेगा, और शिफ्ट के साथ चलाएंगे दोस्तों तो लेस देन चलेगा। उसी तरीके से बिना शिफ्ट का चलाएंगे तो फुल स्टॉप, शिफ्ट के साथ चलाएंगे तो ग्रेटर देन। जिसमें डबल डबल सिंबल्स होगा वो शिफ्ट के साथ और बिना शिफ्ट के साथ दोनों चलने वाला है। जैसे कॉमा बिना शिफ्ट के साथ चलेगा, लेस देन शिफ्ट के साथ चलेगा। ठीक है दोस्तों, अब थोड़ा सा कीबोर्ड के बारे में जान लेते हैं कि किन किन कीज को क्या कहा जाता है। तो ऊपर देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक आपको ESC बटन दिखाई दे रहा होगा। ESC बटन क्या करता है दोस्तों, तो इससे आप किसी भी टास्क के बैक आ सकते हैं। तो बैक आने के लिए ESC बटन का यूज किया जाता है। जिस प्रकार से आप बैक स्पेस का यूज करते हैं उसी प्रकार से आप ESC बटन का भी यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे ESC बटन के जस्ट बगल में F1, F2, F3, F4 इस तरीके से F12 तक है। अब इन सारे बटन्स को कहा जाता है फंक्शन कीज। F1 से लेकर के स्टार्ट होता है ये और ये F12 तक चलता है, इसे फंक्शन कीज कहा जाता है। अब कैसे याद रखना है कि इसे फंक्शन कीज कहा जाता है, तो F4 होता है फंक्शन, तो याद रखिएगा F से फंक्शन तो फंक्शन, और इसे बटन को क्या कहा जाता है कीबोर्ड में, कीज कहा जाता है, तो फंक्शन कीज पढ़ेंगे। F1 से स्टार्ट होगा F12 तक को फंक्शन कीज कहा जाएगा। जस्ट नीचे आएंगे दोस्तों तो ऊपर में आपको कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, तो इसे कहा जाता है न्यूमरिक कीज। तो ये वन से स्टार्ट होते हैं दोस्तों और जीरो तक चलते हैं, इसे न्यूमरिक कीज कहा जाता है। उसके जस्ट नीचे आएंगे दोस्तों, अल्फाबेट से याद रखेंगे, alphabetical keys. तो अल्फाबेट से क्या कर सकते हैं, वर्ड्स को टाइप कर सकते हैं, और फिर सेंटेंसेस को टाइप कर सकते हैं, लेटर्स को टाइप कर सकते हैं। ये अल्फाबेटिकल कीज हो गई दोस्तों। उसके बाद दोस्तों इसके जस्ट लेफ्ट साइड में आपको टैब का बटन मिलेगा। टैब का काम क्या होता है थोड़ा सा समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आपने एक नाम लिखा, जैसे रमेश आपने लिखा। अब रमेश के बाद आप स्पेस डालेंगे ना दोस्तों इस तरीके से, तो स्पेस डाल रहे तो देखिए बहुत ज्यादा स्पेस नहीं आ रहा है, थोड़ा सा ही स्पेस आ रहा है, ठीक है। और स्पेस डालने के बाद मैं यहाँ पे कुमार लिख देता हूँ, ठीक है। और फिर से मैं यहाँ पे रमेश डालता हूँ और मैं स्पेस अब नहीं डालूंगा, अब क्या प्रेस करूंगा, टैब, टैब को प्रेस करूंगा, फिर कुमार डालूंगा। इसका मतलब आपने क्या समझा दोस्तों कि स्पेस डालने से थोड़ा सा स्पेस आएगा और टैब करने से थोड़ा ज्यादा स्पेस आएगा। तो टैब का काम क्या होता है, थोड़ा स्पेस ज्यादा डालने के लिए टैब का यूज किया जाता है। कैप्स लॉक तो आपको पता ही है, capital letter में लिखना हो तो कैप्स लॉक को ऑन करेंगे तो capital letter में होगा, और कैप्स लॉक को अगर ऑफ कर देंगे तो फिर सारा का सारा लेटर स्मॉल में चलेगा। शिफ्ट से क्या कर सकते हैं दोस्तों, तो शिफ्ट से आप सारे सिंबल्स को चला सकते हैं, और अगर किसी भी लेटर को आप कैपिटल में करना चाहे तो शिफ्ट को प्रेस करके कैपिटल कर लेंगे। नीचे आते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक कंट्रोल का बटन मिलता है, केवल यहाँ पर ही नहीं है दोस्तों, ये लेफ्ट साइड में और राइट साइड में दोनों तरफ आपको कंट्रोल का बटन मिल जाएगा। उसी तरीके से आपको विंडोज का भी दो बटन मिल जाएगा लेफ्ट एंड राइट में, यहाँ पे नहीं दिया हुआ है दोस्तों, आपके कीबोर्ड में दिया होगा, देखिएगा। ऑल्ट का बटन भी आपको दो मिल जाएगा, एक लेफ्ट एक राइट में, और स्पेस बार इसे कहा जाता है, इस बड़े वाले कीज को स्पेस बार कहा जाता है। कीबोर्ड का सबसे बड़ा की स्पेस बार ही होता है। अगर क्वेश्चन भी आता है दोस्तों कि कीबोर्ड के सबसे बड़े बटन को क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है स्पेस बार। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे देखेंगे इसे कहा जाता है एंटर। एंटर का यूज कहाँ पे किया जाता है, चलिए मैं बता देता हूँ। अब मान लीजिए दोस्तों कि आपने यहाँ पे रमेश कुमार लिखा है, तो आपको दूसरे वाले लाइन में शिफ्ट होना होगा ना, तो दूसरे वाले लाइन में शिफ्ट करने के लिए एंटर का प्रेस करते हैं। एंटर को प्रेस करेंगे तो दूसरे वाले लाइन में शिफ्ट कर जाएंगे, फिर एंटर करेंगे तो फिर से दूसरे वाले लाइन में। अब मान लीजिए कि आपको आगे कुछ लिखना ही नहीं है, दूसरे वाले लाइन में लिखना है, तो एंटर करेंगे तो दूसरे वाले लाइन में शिफ्ट कर जाएंगे।
तो ये एंटर का काम हो गया, शिफ्ट का काम तो पता ही है, और यहाँ पे कुछ सिंबल्स वगैरह दिए हैं। राइट साइड में आते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको मिल जाती है नंबर्स, इसे लॉजिकल कीज भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, लॉजिकल कीज। उसके जस्ट नीचे दोस्तों यहाँ पे मिलता है up arrow key, down arrow key, right arrow key और लेफ्ट एरो की। इसे एरो कीज कहा जाता है, जिससे आप अपने कर्सर को up down left and right कर सकते हैं। चलिए इसका भी यूज करके देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपका कर्सर अभी एच के पास है, मैं जूम करके बता देता हूं, ध्यान से समझिएगा इसे। अभी आपका कर्सर कहां पे है, एच के पास। मैं डाउन आना चाहता हूं तो एरो की से डाउन को प्रेस करूंगा, डाउन आ गया। ऊपर जाना चाहता हूं तो अप को प्रेस करूंगा, राइट जाना चाहता हूं तो राइट को प्रेस करूंगा, लेफ्ट जाना चाहता हूं तो लेफ्ट को प्रेस करूंगा। तो कुछ इस तरीके से एरो कीज काम करता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया एरो कीज। तो आपको समझ जाएगा कि किस तरीके से आप अपने कीबोर्ड का यूज कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे एक आपको बटन दिखाई दे रहा होगा जो कि मैंने अभी नहीं बताया दोस्तों। ये फंक्शन की ज्यादातर लैपटॉप में काम आता है और ये होता है राइट क्लिक। जिस प्रकार से आप माउस से राइट क्लिक करते हैं ऑप्शंस आते हैं, जैसे मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा देखिए ऑप्शंस आ रही है, उसी प्रकार से यहाँ पे कीबोर्ड में भी एक राइट क्लिक होता है जिससे आप ऑप्शंस ला सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपका माउस खराब हो गया तो आप कीबोर्ड से राइट क्लिक करके सारे कामों को कर सकते हैं। यहाँ तक ही क्लास को रखते हैं दोस्तों। अब मैं आपको कुछ लैब वर्क देता हूं दोस्तों। लैब वर्क को ईमानदारी से कीजिएगा दोस्तों, तभी आप सीख पाएंगे। और एडीसी को अच्छे से कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, जो कि मैंने पहले मेंशन नहीं किया है, लेकिन आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। इसलिए कोर्स को अच्छे से कंप्लीट करते जाइए। लास्ट में आपका एक छोटा सा टेस्ट होगा, अभी तो बहुत ही लंबा चलने वाला है, इसमें बहुत कुछ हम लोग सीखने वाले हैं। और लैब वर्क को बहुत ही ईमानदारी से कीजिए। इसका मैं पीडीएफ भी दे दूंगा, लैब वर्क का भी पीडीएफ दे दूंगा और नोट्स का भी पीडीएफ दे दूंगा, आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कीजिए। लैब वर्क आपको दोनों जगह मिल जाता है, कमेंट सेक्शन में और टेलीग्राम में। जय हिंद दोस्तों।